कि नमस्कार दोस्तों एक बर फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मेरे चैनल यानिकी नंदनी अडास्ता के चैनल में तो आज कब लोग बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग है थमनेल देखके आप जासे के समझी गए होंगे तो पूरा वीडियो एंट तक देखेगा पहुत ही प्यारा और अच्छा ब्लोग है तो यह बिल्कुल सुबह-सुबह का टाइम था नए उर्जा नए जोस नए खुसियों के साथ यह दिन मैंने ज़ाड़ों न लगाओ तो कहते हैं लच्मी भी नहीं आती और पूरे दिन पैरों में दोल मिटी लगती रहती है तो इसके कारण सुबह-सुबह ज़्यादा ठंड पढ रही है सुबह जादा ठंड पढ रही है अलाकि साम को भी तुनी ठंड नहीं होती और दो पहर में ठं को पहन रहता है सब्सक्राइए नहीं और आज मैंने देख लिए चूला चैंज कर दिया जैसे कि बहुत दिनों से मैं पर ख़ाना बना रही थी लेकिन मैं आए सोची चलो आज चूले पर खहना बनाते हैं और देखते हैं experience कैसा नगता है तो बहुत इसा लग लगरा था और गविलिग आ रही थी वहां पर बनाती थी तो बनाते बनाते उप गई तो सबसे पहले तो हम अच्छी तरह से लगर यां को जलैंगी लकडियां को जलने यानने की गरम करकर सेफचाना होता है और सेफचा लिवे उसके बाद आप जो चूला है वह पूरा जब तक खाना बना रहे हैं तब तक अच्छी से जलता रहेगा और देखिजिए अच्छी से जल चुका है वैसे तो यह गीला भी था क्यूंकि अभी से मैंने मिट्टी से पूत दिया था इसके कारण यह गीला है लेकिन कोई वात नहीं आग फिर भी बहुत बढ़िया जल गई है और मैं चापती डाल दी है और चीनी लियाई हूँ उठा के वहां से यहां प पक चुकी है तो आज कब लोग देखें आपको भी लग रहा होगा कि आप भी ऐसे चूले पर चाय बनाओ अगर आपका मन ऐसा कर रहा है तो प्लीस कमेंट करके बताएगा और यह देख लीजिए गरम गरम चाय से दुआ निकल रहे दम और कि इसलिए दुआ दिख रहा है बताब के लिए तो वह जढ़ा अच्छा नहीं लगता लेकिन यह ज्यादा अच्छा लग रहा था बहुत भूब चूब सूरत सा दिख लात ओर दिख रहा है और तीनों के लिए हमने चाय चांब मना कर रही थे लेकिन मैंने का यह सरदियों में भी आप चैनी पीते हो क्या बात है तो यहां पर मैंने आस्ते के लिए कप रख दिया है और आग सेखने लगी क्योंकि सुबह हाद मुद्ध हो क्या थी थे ठंड सा लग रहा था तो यह देखे आस्ता के पापने सीडी लगा के सीम तोडने के लिए क्योंकि आटारी के ऊपर जो यह सारा यह ना क्या कहते हैं इसे छपड़ा या फिर खपरा कहते हैं तो खपरों के ऊपर यह बिच चुकी है तो वहां तक उचाही तक पहुच नहीं पार रहे थे इसलिए ल अगर आपको बनाना है तो बना लो नहीं तो आप बापस दिल ले जाओगे तो वहां पर बना लेना तो आप पता हैं मुझे उनका उन्होंने क्या किया लगिन मैं तो तुरंट देखे सेम को छेलने लगी हूं और छेल लिया मैंने आस्ता के पापने भी मेरी हेल्प कर तो यहाँ पीछने लगी हूं और आज मैंने मिर्च की मात्रा नहीं जादा रखें इसलिए जादा रखें कि कलर जो है सब्जी की कलर बढ़िया है तो मेरे खाल से बढ़ बढ़ी हाता है और आस्ता कि पापा के वारन में मिर्च नहीं डाल पाती हूं उन्हें बहुत ज्याद और यह देखे शेम और आलू मैंने तेल में फ्राई होने के लिए छोड़ दिया है फ्राई हो रहे हैं धीमी धीमी आज के ज्यादा तेज आज भी नहीं है और ऊपर से यह जो मसाला मैंने देखे प्लेड में रख रख रखा है उपर से ऐसे ही डाल दूँगे और इन्हें नि यहां और अक्सर यह होता है कि आपको सुबह सुबह रोटी या फिर पराठे लगते हैं तो आप में से किसी ने कमेंट किया था कि आप लोटा लेके आटा मत होतीएगा तो यहां पर देखे मैंने कटोरी ले ली है और आपकी बात को नजर अंदाज नहीं किया है जो दिखे ने मेरी बेटी क्या करती है कि इन सभी डब्बों के चमच उठाके खेलने के लिए लेके चली जाती है तो यहां पर देखे खाना अना बन गया था और मैं यह मिट्टी वाले कमरे की बेड्रूम की सफाई करने आ गई हूं और आस्ता की खटोली लगा के रख दी है मतलब व ब्लग पसंदार है तोल्लिव रख जी दिए लेक चैनल को सब्सक्राइब किए जुआ सब्सक्राइब कर दे किसके आगे आने वाले दिनों में और भी इच्छे रखशे वीडियो आने वाले तो प्लीस सपोर्ट करें तो यहां पर घर की सफाई कई और आगे का कारिक्रम आ गया है और मैं बहुत ही ज़्यादा को दोस्तों मैं नहां दोके रेडी हो गई हूं और खाना पीना बगार तो मेरा सब कुछ पहले ही बन गया था लेकिन आज मैं बहुत खुश हूं और क्या बता हूं आप से के मैं इसको जाहिर भी नहीं कर पा रही हूं कि अंदर चलते हैं भार सो रहा है हाँ आ रही हूं तो फाइनली दोस्तों मेरा जो गूगल एट्शन स्पीन है वो घर आ चुका है घर नहीं आया है अभी जाना है लेने तो आपके साथ पूरी बाते सेयर करूंगी कैसे कब कितने दिनों में और क्या क्या प्रोसेस था गूग अभी तो पहले चलते हैं एट्शन स्पीन लेने और आस्ते के बापा घर पर है नहीं तो मुझे अपने चाची सास का जो लड़का है देवर उनके साथ मुझे जाना है तो चलिए चलते हैं पहले तो यहां से निकल रहे हुँ और तालमाद्या कि घर पर कोई भी नहीं है और सासुमा से भी बाच्चे तब इन दिनों नहीं हो रही है तो उन्हें भी नहीं कह सकती हूं और दूसरा जो उस्तरब का गेट है वो भी देख ले रहे हूं कि लग लगा तो दिया था ना कहीं ब तो फाइनली दोस्तों हम ना पहुँच चुके हैं डाक घर पोस्ट आफिस तो अंदर चलते हैं और पता करते हैं कि अधिन करना पर दोस्तों है तो फाइनली दोस्तों जो गूगल एटसंस पीन है वो मिल चुका है लेकिन यहां पर बहुत भीड़ भड़ा आज है इसलिए वीडियो दंग से बना नहीं पारी है तो दोस्तों हम घर पे भी आचुके हैं तो राखो ना बहुत दूले होती चली गई बाइक पे बैठें रहें से और मुझे ना भरोसा नहीं था कि इतनी जल्दी आ जाएगा मैं सच बताऊं तो मुझे भरोसा ही नहीं था लेकिन आगे अचानक से ही तो आपको मैं सारी डीटेल देती हूं कि किस किस तरह आया हमारा यह कागज गूगल एड्सेंस पिन तो दोस्तों हमें इसा ध्यान रखेगा कि आपको कभी भी कोई पारसल मंगवाना हो ऐसा कुछ जरूरी पारसल तो अपना नंबर जरूर लिख दीजेगा जैसे कि मैंने आप पर अपना नंबर लिख दिया है और मैंने अपना एड्रेस तो मिटा द पाएंगे दिखे रहे हैं हाँ पास आके थोड़ा बना तो कभी भी आपका अगर एड्सेंस पिन आये तो आप जरूर ध्यान रखेगा कि आप उसमें नंबर जरूर एड करें और यह बाहर का लुक है और तीछे की तरफ से यहां पर एड्रेस लिखा हुआ है मेरा तो यह कुछ इस तरीके का दिखता है अंदर से अगर तो इसे आने में 27 तारिक को ही मैसे जा गया था लेकिन आज लगबग 14 नहीं 15 तारिक है और 27 तारिक से पिछले 27 तारिक से भी 15 तारिक हो चुकी और यह हमारे घर पे अब कर चाहिए तो मैं बहुत खुश हुआ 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 पापा भी यहां पर है नहीं तो थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है मुझे सभी को बताने चाहूंगे कि हमारा जो एडसेंस पिन है वो हमने अपलाई कैसे किया और कैसे आया तो जब हमारे उस टूबी स्टूडियो पे तो कुछ डॉलर कंप्लीट हो गय थे यानि कि म पहर तो पूरी ही डॉलर कंप्लीट हो गय ते उसके बाद नहीं आ रहा था मैस्ज नहीं आया था मेरे तो मैंने क्या किया पर से जो अपना एडरेस था वो वेरिफिकेशन फिर से अप्डेट करवाया सथ होगज है और बसक्गन यहां से भेज़ दिया है और थ्री वीक्स के अंदर आपके घर पे पहुंच तो अगर आपका भी गूगल एड़स पिन नहीं आ पा रहा है तो एक बार फिर से जो अपना एड़रेस है अपडेट कर दीजेगा तो सायद आपका भी एड़स पिन हमारी तरह जल्दी आ जाए यहोप आज का ब्लोग आप सुभी को बहुत पसंद आया होगा तो प्लीज एक लाइक कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से ब्लोग के साथ अपते के लिए बाबाए और टेक केर